गाइस आज है चौदह तारीख और आज हम एक बीएड का वीडियो बना रहे थे। हालांकि सभी को नोटिफिकेशन हमारे Telegram ग्रुप में दे दिए थे और जो जो नहीं जानते हैं उनके लिए हम वेबसाइट में अपडेट भी कर दिए थे कि कब कैसे क्या। लेकिन बहुत लोग कह रहे हैं कि एक वीडियो बना दीजिए सर, आप आपका वीडियो सही लगता है, आपका वीडियो अच्छा आता है, इतना प्यारा प्यारा कमेंट आ रहा तो करना ही पड़ेगा, वीडियो बनाना ही पड़ेगा। तो आज हम लोग बात करते हैं काउंसलिंग। हमने आपको बोला था कि रिजल्ट कब आएगा, आपका आया सेकंड जो जून में आप देखिए, जून में आपका रिजल्ट आया ना, फर्स्ट वीक और सेकंड वीक के बीच बोले थे, तो आ गया आपका भविष्य में। अब यहाँ पे बोला कि काउंसलिंग नोटिस कब होगा। देखो सब कुछ जानना पड़ेगा कि JCECEB कर क्या रही है, तब आप ये समझ पाओगे कि ये नोटिस कब आएगी। तो देखो ये काउंसलिंग का लिंक आपने कुछ लोगों ने देखा होगा कि वेबसाइट में हमने एक्टिव करवा दिया था, सबसे पहले बता दिया था वेबसाइट में, वीडियो नहीं बनाए थे लेकिन बता दिया था आपको पोस्ट डालकर कि काउंसलिंग जो लिंक एक्टिव हो चुका है, यानी कि काउंसलिंग लिंक को एक्टिव कर दिया था, लेकिन अभी डेट वगैरह मेंशन नहीं किया गया था कब से करवाऊँ काउंसलिंग कब से नहीं। तो उनका करने का प्रयास था। तो आपको पता होना चाहिए कि काउंसलिंग दो आदमी करा सकता है, एक या तो JCECEB या तो रांची यूनिवर्सिटी। तो पिछले साल रांची यूनिवर्सिटी कराया था, उससे पहले साल कराया था JCECEB बोर्ड। इस साल यानी कि लिंक एक्टिव कर दिया है, इसका मतलब कहीं ना कहीं ज़रूर होगा कि इस साल JCECEB भी आपका काउंसलिंग कराए। तो जो भी कराए हमको वो नहीं फ़र्क पड़ता है, हमको फ़र्क पड़ता है सर काउंसलिंग कैसे करे और सर काउंसलिंग कब होगा ये आप बताइए। तो हम वीडियो में आज यही जानेंगे। चैनल पर नए होंगे तो ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, इससे मेरे दिल और मेरे भावना को एक फुर्ती मिलती है, जिससे कि उस फुर्ती को देखते हुए मैं और वीडियोस बनाता हूँ, देता हूँ। इस साल तो वीडियो में बहुत कम दिए हम वीडियोस। तो काउंसलिंग जो नोटिस आने वाले दोस्तों, इसको आपको समझना पड़ेगा। अगर JCECEB करवा रही है तो थोड़ा सा डिले हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि 18 तारीख से एग्ज़ाम है नर्सिंग वालों का, फिर 2 जुलाई से एग्ज़ाम है नर्सिंग वालों का। तो एग्ज़ाम के लिए वो सब कुछ प्रोसेस उनका चल रहा है। और काउंसलिंग अगर आप लोग करा रहे हैं तो कम से कम समथिंग आपका चालीस हज़ार समथिंग स्टूडेंट्स है जो कि काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें। तो इतने लोगों को काम करना थोड़ा मुश्किल है। तो ये छोटे छोटे नर्सिंग वालों का काम ख़त्म करवा लेंगे और इसके बाद I hope आपका काउंसलिंग करवाए। तो आज चौदह तारीख हो गया, तो मुझे लग रहा है आपको एक और डेढ़ सप्ताह आपको वेट करना पड़ेगा, यानी पंद्रह दिन तक आपको वेट करना ही पड़ेगा। हो सकता है नोटिस पहले जारी कर दे, लेकिन पंद्रह दिन बाद ही आपका काउंसलिंग पॉसिबल है, अन्यथा नहीं है। क्योंकि आप जिसको फ़ोन लगा रहे हैं वो कृपया अभी व्यस्त है, मतलब JCECEB के अभी और एग्ज़ाम लेना है तो उसमें अभी व्यस्त है, जिस वजह से जो है वो अभी इस चीज़ में ध्यान नहीं दे रहा है। उनको पता है रिजल्ट तो मिल ही गया सबको, काउंसलिंग तो करवाना है, थोड़ा सा रुकते हैं, काउंसलिंग करते हैं, इसके बाद एग्ज़ाम ले लेते हैं हम लोग बीएससी नर्सिंग का, उसके बाद काउंसलिंग करवाते हैं, ठीक है, उनका ये प्लान होगा। तो उससे पहले हम लोग समझते हैं कि काउंसलिंग कैसे करना है, आप किस कॉलेज में अप्लाई कर सकते हैं, प्राइवेट कॉलेज, सेमी कॉलेज और जो गवर्नमेंट कॉलेज उसमें कैसे आप जो कर सकते हैं, तो सब कुछ समझते हैं, ठीक है ना।
उसको समझने के लिए सबसे पहले आपको कॉलेज देखना पड़ेगा और कॉलेज जाके ये आपको कहाँ मिलेगा, ये हमारा वेबसाइट TM Exam. आप TM Exam पे आओगे तो ये TM Exam का वेबसाइट खुलेगा, गूगल पे आप लिख सकते हो आसान तरीका से। देखो यहाँ पे मैंने बहुत दिनों से लिख के रखा है कि list of BEd colleges in Jharkhand, कोई देखा है या नहीं पता नहीं हमको, कोई देखता है या नहीं वो भी पता नहीं हमको, और नहीं दिखता है तो देख लो आके भाई यहाँ पे क्या है, आके बाद में समझाएंगे। पहले यहाँ देखो मैंने ये डाला था पोस्ट, देखो 8 जून को पोस्ट डाला था, Jharkhand BEd entrance exam counselling link active, ये मैंने 8 जून को डाला था दोस्तों, एक्टिव पहले करा दिया था। आपको वीडियो नहीं बनाया तो क्या हुआ, सब कुछ वीडियो में मिलता थोड़ा ना, वेबसाइट में देखिए मैंने एक्टिव करवा दिया था। क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये हमारा वेबसाइट, मैंने बोला था यहाँ पे क्या क्या प्रोसीड्योर है क्या क्या नहीं है, सब कुछ है मेंशंस। अब जो है यहाँ पे नीचे जाइए, अब यहाँ पे जो डेट्स वगैरह है आप देखिए यहाँ पे लिखा भी था, देखो पब्लिकेशन ऑफ मेरिट लिस्ट देख रहे हैं ना, फर्स्ट वीक ऑफ जून पहले लिख के रखे थे आपको, फर्स्ट वीक ऑफ जून में आया ना रिजल्ट। तो जो हम लोग लिखते हैं, हम लोग पूछ पूछ के लिखते हैं और जो भी है बात करके लिखते हैं। तो यहाँ पे जो है देखिए अप्लाई फॉर काउंसलिंग, तो क्या किया है बोर्ड ने, काउंसलिंग का लिंक देखिए यहाँ पे एक्टिव कर दिया है। आप देखोगे, अच्छा यहाँ पे मैं दे देता हूँ एक मिनट, अच्छा यहाँ पे मैंने लिंक दिया नहीं ना, अच्छा मैं यहाँ पे लिंक एक्टिव करा देता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पे मैंने लिंक दिया नहीं, एक्टिव करा देता हूँ मैं यहाँ पे लिंक। आप देखिएगा यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो काउंसलिंग नोटिस जस्ट यहाँ पे आएगा, है ना। देखिए ये वाला, ये वाला जस्ट मैंने कमिंग सून, मतलब ये वेट में ये आएगा, उसके बाद ये काउंसलिंग जो है आपका शुरू होगा, फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग। तो ये तो बोल दिए 15 दिन तक आपको वेट करना पड़ेगा, उससे पहले आ जाती है तो और अच्छी बात है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करके देखिए मैं आपको दिखा दूँ, थोड़ा वेट कीजिए। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि इसको जैसे आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे लिंक एक्टिवेट करा दे के रख दिया है। ये देखिए, आप देखिए, देखिए यहाँ पे ये काउंसलिंग का लिंक है जितना भी करवा रहा है। अब यहाँ पे देखिए क्या लिख के रखा, देखिए दोस्तों आप बोलेंगे फेक है, देखो ऑनलाइन काउंसलिंग ऑफ BEd 2023, आप क्लिक करेंगे सोच रहे हैं तो ये उन्होंने बना के रख दिया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या किया, मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है ये क्लिक हो रहा है, अच्छा तो देखिए यहाँ पे जो है क्लिक हो गया। अब यहाँ पे कोई डेट वेट मेंशन, देखिए यहाँ इंपॉर्टेंट डेट ये अभी मेंशन नहीं है, मतलब अभी ये तो उन्होंने कर दिया है, जिसका काम था, जो टेक्निकल वेबसाइट हैंडल करते हैं उनका काम था वो कर दिया। आप यहाँ पे आपको डेट दिखेंगे और जब डेट दिखेंगे तो काउंसलिंग आपका शुरू होगा, तो उसके लिए आपको प्रतीक्षा करना है। आइए अब हम सीखते हैं कि किसको कहाँ मिलेगा, हम नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिलेगा, है ना। यहीं पे देखो मैं बाकी का दिखाता हूँ, जैसे कि अभी काउंसलिंग चल रहा ना, बाकी का आप देखो मैं दिखाता हूँ, ये बाकी का देखो, जैसे कि काउंसलिंग चल रहा पॉलिटेक्निक का, देखो तो किस प्रकार यहाँ दिखेगा आपको, देखो हाँ देखो यहाँ पे डेट्स दिखेंगे, है ना। देखो ये सारे डेट्स दिखेंगे आपको, देखो दिख रहा है आपको, ये सब आपको BEd में नहीं दिखने को मिल रहा। कारण क्या है, देखिए यहाँ पे सीट कितना है क्या नहीं सब दिखेगा। तो हमने तो पहले आपको सीट दिखा के रख दिया जी, आप हमारे वेबसाइट में सीट देख सकते हैं, बैक कीजिए और सबसे पहले यहाँ पे आके देखिए, यहाँ पे लिस्ट ऑफ कॉलेजेस आप पहले देखिए क्या है, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए।
और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे लिस्ट ऑफ कॉलेज आपको गवर्नमेंट दिखेगा, यहाँ पे व्यू ऑल कॉलेज करना है। जैसे आप व्यू ऑल कॉलेज करेंगे आपको कैटेगरी वाइज हर कॉलेज का जो है लिस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। और इनको देख के आप एनालिसिस लगा सकते हो आपका रैंक के अनुसार कितना मिलेगा। देखो ऊपर में ये प्योर गवर्नमेंट है, कितना किसमें ये कैटेगरी वाइज कितना किसमें सीट है, ये आप आके देखो इसमें कितना सीट है। जैसे मान लो एक लड़की ने मुझे कल फ़ोन किया था, उनका नंबर है 422 नंबर है, तो उन्होंने कहा मुझे कि सर मेरा क्या एडमिशन गवर्नमेंट में मिल सकता है? तो मैंने उनसे पूछा कि क्या आपने कैटेगरी से भरा है फॉर्म, तो बोला हाँ सर ई डब्ल्यू एस। तो ई डब्ल्यू एस रैंक उनका 22 है। तो मैंने आपको उनको बोला आप भी समझ लो कि देखिए ई डब्ल्यू एस के थ्रू से आपका देखिए 40 सीट बन रहा है, 40 सीट, ये 40 सीट में आपका हो जाएगा अगर आप E W S certificate show करते हैं तो। अगर नहीं कर पाते हैं तो आप खुद ही देखिए यहाँ पे जो है कितना सीट है जी, 400 सीट है, उनमें से लड़का लड़की दोनों हैं और आपका रैंक इतना है। इट इज़ इम्पॉसिबल टू, इनमें से ये 400 कॉलेज आपका नहीं है, ये ये देखिए जनरल वाला यानी 40 गुना 4 160 सीट है। तो it is impossible to say you that कि 422 रैंक में आपको मिल सकता है वो कॉलेज, नहीं मिलेगा, फिर आपको सेमी में जाना पड़ेगा। हाँ लेकिन कुछ कंडीशंस है, क्योंकि नियम और लागू होना चाहिए, जानकारी होना चाहिए काउंसलिंग का, तभी ऐसे पागल के जैसा काउंसलिंग कर देंगे तो काउंसलिंग हो जाएगा। तो ये लक और पे डिपेंड करेगा। कैसे, जैसे मान लीजिए 4 कॉलेज है प्योर गवर्नमेंट का, तो पता है आपको कि एक प्योर जो है लड़की लोगों के लिए है, तो जो प्योर लड़के लोगों के लिए 100 है। अब आपको एक से लेकर जो लड़के का बताएं 422 रैंक, एक से लेकर आपको 422 तक देखना पड़ेगा कि इनमें से लड़कियों की संख्या कितनी है। अगर 160 लड़की उसके बीच आ जाती है तो it is less chance to get a government college, तो उनको बताया प्राइवेट मिलेगा। इस प्रकार आप भी अपने रैंक के अनुसार इसी आधार पर आप अपना प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कैसे करना है। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप क्या कीजिए, मुझे इसी वीडियो में कमेंट कीजिए, एक डीप वाला वीडियो बना देंगे उसी में इस वाले चीज़ में कि क्या आपको करना पड़ेगा, है ना, कैसे आपको कॉलेज मिलेगा, how you will get a college, आपको कौन कौन, तो आपके रैंक के अनुसार आप मेरिट लिस्ट आपको रिजल्ट मिला है ना जी, पूरा लिस्ट, तो उन लिस्ट में देखिए कि कौन ओबीसी है कौन एसटी है, उस आधार में आप अपना रैंक कैलकुलेट कीजिए, उस आधार पर आप कॉलेज की सीटों को गुनिए और उस कॉलेज को व्यवस्था मैंने अपने वेबसाइट में आपको दिखाया कर दिया, आपका आके देखिए, तब तक आपका कुछ काम नहीं तो ये सब तो कर ही सकते हैं। अब रही बात सर काउंसलिंग प्रक्रिया हो गया क्या सर? अब देखो भाई कौन कराता है, अब JCECEB भी कराता है, मुझे लग रहा है यही करवाएगा क्योंकि लिंक तो एक्टिवेट कर दिया है। अब देखो डेट कब आते हैं, इसके लिए पंद्रह दिन वेट करना पड़ेगा। मैंने बोला कि पंद्रह दिन तक आपका जो है इधर बिजी है बोर्ड आपका, है ना। तो करना क्या है सर इस बीच हमें, तो ये काउंसलिंग प्रक्रिया होता कैसे है, तो देखिए सबसे पहले कुछ नहीं, आपको उसी प्रकार जिस प्रकार आप फॉर्म अप्लाई किए हैं उस प्रकार एक छोटा सा फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और एक पासवर्ड बनाना पड़ेगा और बना के उसमें क्या है एक पेमेंट छोटी सी करनी रहती है, जो काउंसलिंग का फ़ी होता है 600, 500, 400 जो भी रहता है वो बता दिया जाएगा।
और उसके बाद आपको कॉलेज चूज़ करने देगा। दस कॉलेज आप दस या पंद्रह कॉलेज लिमिटेशन रहता है, चूज़ कीजिए और उनमें से जो कॉलेज आप चूज़ किए उनको सबमिट किए, फिर वो देखेंगे बोर्ड वाले, JCECEB बोर्ड वाले, कि आपने क्या क्या भरा है और आपके रैंक के अनुसार आपको कौन सा कॉलेज देना चाहिए। वो रैंक वन से भरते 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 नीचे जाएंगे और आपके रैंक आते आते आपको वो कॉलेज मिलेगी या नहीं वो डिसाइड कर लेंगे। जो जो कॉलेज आप दिए हैं आ, सीट अलॉटमेंट तो आपको मिलेगा नहीं, वो बता देंगे। उसके बाद अगर आपको सीट अलॉटमेंट में नाम आया तो आपको एक मेरिट लिस्ट जारी करेगा, सीट अलॉटमेंट का मेरिट लिस्ट, और उसमें आप नाम देख पाओगे कि हाँ आपको ये कॉलेज मिला है। अब आप डिसीजन करोगे कि कॉलेज में एडमिशन लेना है नहीं। उसके बाद आपको एक सीट अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना पड़ता है, इसको डाउनलोड करके कॉलेज जाना पड़ता है, कॉलेज में जाके दिखाना पड़ता है सर एडमिशन लेने हैं। आपको डेट दिया जाता है, उसी डेट में आपको एडमिशन लेना पड़ता है। और तो और यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स भी लेके जाना पड़ता है। अगर कोई भी गलत डॉक्यूमेंट्स पाया गया तो आपको बोलेगा घर चले जाओ, आराम से रहिए, सेकंड काउंसलिंग में आइएगा, है ना। तो I hope आपको इतनी तो जानकारी होगी इस वीडियो से। अब कुछ अगर अधूरा छूट गया मेरे से, अगर आपको अच्छे से नहीं समझ में आया है तो कमेंट डालिए, मैं उसको कमेंट को पढ़ूंगा और अच्छे से और एक वीडियो बनाऊंगा कि आप कॉलेज कैसे प्राप्त कर सकते हैं, है ना। ठीक है, धन्यवाद।